हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ kachri ki chatni, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होती है। ये बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। इसको सिर्फ दो मिनट के अंदर ये चटनी बनके रेडी हो जाती है। और अगर आप एक बार इस तरीके से बना लेते हो तो इसके सामने आपकी सभी सब्जियां भी फैल हो जाएंगी। तो ये देखिए, मैंने काचरी लिया है, जिसका जो ऊपर का छिलका है वो हमें उतार लिया है और इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। लेकिन फ्रेंड्स, हमें इसके बीज को चेक कर लेना है। अगर बीज कड़वे हैं तो वो हमें काचरी निकाल देनी है। और बीज के साथ ही हम इसको एक ग्राइंडर जार के अंदर डाल लेते हैं और इनको हम ग्राइंड कर लेते हैं। इसी के साथ कुछ लहसुन की कलियां भी इसके अंदर डाल देते हैं ताकि वो भी इसके साथ ही ग्राइंड हो जाए और इनका पेस्ट बन जाए। और अब मैं यहाँ पे नमक डाल दूँगी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। और ये मैंने थोड़ा सा साबुत धनिया डाल दिया है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। और अब हम इसका ढक्कन बंद कर देते हैं और इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो चटनी है वो बनके रेडी हो चुकी है। आप इसको कच्ची चटनी इस तरीके से भी खा सकते हो, चपाती के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। लेकिन मैं इसको पका रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई के अंदर सबसे पहले सरसों का तेल डालेंगे, लगभग दो जो अपनी टेबल स्पून आती हैं वो इतना ही तेल डालना है, क्योंकि हम चटनी ही बना रहे हैं। इसमें मैं आधी छोटी चम्मच जीरा डालूंगी और जीरे को थोड़ा सा चटकने देते हैं। जीरा हमारा अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अब हमने जो ग्राइंड करके kachri ki chatni डाली है वो डालेंगे और इसको पकाएंगे थोड़ा सा। लेकिन जब भी आप काचरी को ग्राइंड करो तो उसके साथ आप बीज ज़रूर ग्राइंड करना, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है चटनी के अंदर। तो ये देखिए, हमारी जो चटनी है वो पक रही है। इसमें हमने मसाले इसके साथ में ही डाल दिए थे। अब हमें इसके अंदर कुछ भी नहीं डालना है, पानी भी नहीं डालना बिल्कुल भी, और इसको पकाना है। गैस का फ्लेम बिल्कुल कम करके कम आंच पे इसको अच्छे से पकाना है। तो हमारी चटनी पक के रेडी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है ये चटनी खाने में। सब्जी, हर सब्जी इसके आगे फैल है, ये बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने इसको अलग बर्तन में निकाल दिया है। हमारी kachri ki chatni बनके रेडी हो चुकी है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो ओके फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। तो ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।